Exercise 6.3 का नेक्स्ट क्वेश्चन है फाइंड एन सो डैट हमारे पास क्या है, जो टर्म गिवन है वो भी may be the Arithmetic Mean between A and B. तो आइए हम लिख लेते हैं, पहले Arithmetic Mean का जनरल फार्मूला लिखते हैं, वो हमारे पास क्या होता है, A M is equal to A plus B by two, और गिवन क्या है हमारे पास, वो भी क्या है, Arithmetic Mean गिवन है बिटवीन द नंबर्स, तो उसको लिख लेते हैं। तो हम इसको क्या कर लेते हैं, इक्वेट कर लें, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, क्योंकि दोनों हमारे पास Arithmetic Mean है ए एंड बी के दरमियान, तो हमारे पास यहाँ से क्या आ जाएगा, A N plus B N over A N minus one plus B N minus one. अब हम क्या करते हैं, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर लेते हैं, तो हमारे पास क्या रिजल्ट आएगा उसको हम लिख लेते हैं। अब मैं इसे ब्रैकेट्स ओपन करके सॉल्व कर लेती हूँ, तो ये क्या हो जाएगा, A into A N minus one plus A B N minus one plus B A N minus one plus B dot B N minus one. इसी तरह इस साइड को भी ओपन कर लेते हैं। हमने ब्रैकेट्स को क्या किया, ओपन कर लिया, मल्टीप्लाई कर लिया। अब हमारे पास आप देखें बेसिस सेम हो, पावर शुड बी एडेड, तो ये प्लस वन है, तो ये रिजल्ट क्या आ जाएगा, इन दोनों को अगर हम सॉल्व कर लें तो ये क्या आ जाएगा, ए एन। इसी तरह ये, ये वाली टर्म को ऐसे ही लिख लेंगे, बाकी टर्म्स भी ऐसे ही लिख लेते हैं। तो ये क्या आ जाएगा मेरे पास, इसको अगर मैं सॉल्व कर लूँ तो ये क्या बन जाएगा, पी की पावर एन। फिर हम क्या करते हैं, टर्म्स कंबाइन कर लेते हैं, तो मैं इसको अगर कंबाइन करके लिख लूँ तो मेरे पास क्या रिजल्ट आ जाएगा, ये मेरे पास क्या है, एन। तो ये मेरे पास क्या आ जाएगा, two A N minus A N plus two B N. अब मैं क्या कर रही हूँ, लेफ्ट साइड वाली टर्म्स राइट साइड पे लेके जा रही हूँ, माइनस बी एन, तो ये क्या हो जाएगा, माइनस ए की power B N minus one minus B की power A N minus one, ठीक है, और उसके बाद plus B N equal to हमारे पास क्या आ जाएगा, ज़ीरो। इसको हम लिख लेते हैं। अब हमारे पास रिजल्ट क्या आ जाएगा, A N plus B N, और यहाँ से क्या आ जाएगा मेरे पास, minus A B N minus one minus B A N minus one equal to zero. अब मैं क्या करती हूँ, इन दो टर्म में से कॉमन ले लेती हूँ, ए एन इनको कंबाइन कर लेती हूँ, तो यहाँ से मैं ए एन माइनस वन कॉमन ले रही हूँ, यानी इन दोनों टर्म्स में से हम क्या करते हैं, ए एन माइनस वन कॉमन ले लेते हैं। तो जब मैं कॉमन ले लेती हूँ तो यहाँ पे मेरे पास क्या बच जाएगा, ए, ए एन माइनस वन जो है वो हमने इन दो टर्म्स में से कॉमन लेना है, उसको हम दोबारा लिख लेते हैं। यहाँ से हम इन दो टर्म्स में से क्या करती हूँ, ए एन माइनस वन कॉमन ले लेती हूँ, और इन दो टर्म्स में से क्या करती हूँ, बी एन माइनस वन कॉमन ले लेते हैं। तो जब हम कॉमन लेंगे तो हमारे पास रिजल्ट क्या आ जाएगा, ए एन माइनस वन मैंने यहाँ से क्या लिया, कॉमन ले लिया, तो यहाँ से क्या बच जाएगा, हमारे पास ए माइनस बी, क्योंकि आप देखें अगर हमारे पास ए एन में से ए एन माइनस वन कॉमन ले लें तो divided by A, A inverse आ जाएगा और वो क्या हो जाएगा, ए के बराबर। इसी तरह यहाँ से मैं क्या करती हूँ, plus B N minus one common ले लेती हूँ तो मेरे पास क्या आ जाएगा, A minus B equal to zero. यहाँ से हमने क्या किया, बी माइनस, हमने क्या किया प्लस, यहाँ पे उस साइड पे अगर हम इसे ले जाएं तो ये प्लस हो जाएगी, तो हम ये लिख लेते हैं, ये हमारे पास आ जाएगा, हमने कॉमन ले लिया। ये a minus b, a minus b cancel हो गया, ये हमारे पास क्या बच जाएगा, a n minus one over b n minus one equal to one. अब मज़ीद इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। मैं इसको लिख सकती हूँ a over b n minus one is equal to a over b zero, क्योंकि किसी भी की पावर ज़ीरो हो तो वो क्या रिजल्ट आता है, यहाँ से क्या आ जाएगा वन। तो हमारे पास अब आप देखें हम कंपेयर कर सकते हैं, जब मैं कंपेयर करूँगी तो मेरे पास यहाँ से क्या रिजल्ट आ जाएगा, n minus one equal to zero, और मैं इसे एन के लिए सॉल्व कर लूँ तो मेरे पास क्या आ जाएगा, एन इक्वल टू वन। तो हमने क्या करना था, फाइंड एन करना था, तो हमने इस क्वेश्चन में क्या किया, Arithmetic Mean का फार्मूला यूज़ करते हुए एन की वैल्यू को फाइंड आउट किया। Chapter 6 ए का इख्तिताम हुआ। अभी हम नेक्स्ट वीडियो में सिक्स बी रिकॉर्ड करेंगे। Thank you.